नवाज शरीफ साब भी सर पकड़ के वैसे तो खमोस ही बैठे वे और उन ते अहीं समझ नहीं हो रही कि शिवाज श्रीफ ती गाल हो यह भी जब आएमेफ ने क्या देना है कि भाईजान आपने पाट्रोल पी महेंगा करना है पर इमेफ की तरफ भी हमने कशकोल लेके जाना याला याला करके जागे उनको कहना है कि भाई जानो कोई पोखे नंगे असलाम अलेकों व्यूर्ट्स ब्यारावे मौसिन और मेरे साथ है अलीजान और आप देख रहे हैं हम से जानो हम ते जानो में आज हम बात करेंगे जो नहीं हुकूमत आई है इसके दरपेश जो मसले मसाइल है जो शबाज शरीफ साहब को जो मसले मसाइल है आई एम एफ के साथ जो मौाइदे जो होने है या करदा जो भी जो मांगनी है हमारे मुल्क ने और आई एम एफ के साथ और जो पी टी आई की हुकूमत जो है पी टी आई की जो लोग है वो हमारी इस हुकूमत को किस सबसे पहला जो चैलेंज इनको दरपेश है वो यह है कि PTI वले क्या करेंगे फॉर जेंपल यह लोग अगर पार्लिमेंट की हाथ तक रहते हुए इतजाज करते हैं जो कि यह लोग एक्सपेक्ट भी कर रहे हैं कि जी आगे बज़ेट पेश करने हैं आई-म-फ की तरफ जाने हैं बड़ी करून साजी हैं सब कुछ होना है तो वह वहला प्रैसर तो जेलने के लिए लोग मेंटरी तोर पे त्यार है कि यार चलो ठीक है हम लोग बरदास्ट कर लेंगे शोरोगुल होगा हंदामा होगा लेकिन अगर PTI जो काल दे देती है जैसे कि अली मीन कोई पोखे नंगे मरगे सानूं पैहे दे तो ओना कोई पैसे लाएगे वापस ओना नो दे दे देने है तो वो डबल मुश्कलात का सामना हो जाएगा तो अगर तो PTI सडकों पे निकलाई और साथ अवाम भी निकलाई तो मैं करता हूँ शिबाश शरीफ साब के लिए तो यालज़र वो इस तरफ जा रहे है जो आई एमफ जो है अगर आई एमफ कर्जे देने पर बात आद्वी हो जाए निके बात माल लेता है के हम देते हैं लेकिन जो इम्रान खाने खत लिखा है के जो मुझ जो आपने कहा था के जी आपने फुल एर फेर इलेक्शन करवा आपने हैं अगर कहते हैं कि यार नहीं तो मुझे लेक्शन फॉर्म 45 जो है वो नहीं कहा के दो 447 नहीं देना है जारे उसका क्या चक्कर है इसको आप इस तरह से देखें के पहले जो है आई एमफ वालों ने कुछ शिरायत नर्व रख रहे थी हाँ अब उनको पता है के ब इसे नमजान आ रहा है मशाला ताजरों ने मिंगाई करनी है रुनाफागोडिया करनी है वो अमरों पर भी जाना है राश्र भी देने है तो वो हमारे अवाम को इन चोड़ना है और आई एमफ ने भी यही प्रैसर देना है और यह शिबाश श्रीफ साब के लिए फिर से ए बेरी जान देख अब महंगाई कैसे काबू करेंगे जब आई एमफ ने कहा देना है कि भाई जान आपने पट्रॉल भी महंगा करना है ठीक है आपने साथ में बिजली भी महंगी करनी है गैस भी महंगी करनी है हमारे जो हम आएक आम अवाम हम बें एक आम आम आवाम है आप लोगों की पूरी पूरी तर्खाएं लिका जाती है यहां तो पर यह एक कि जी खादम साय ने ज्वी साब कहते होते थे यह गोरी आया सीधा सीधा मठा करते हैं कि बाई जैन कोई करजा गुर्जा नहीं है ना सी वापस करना ना सी लेना और किसी तरह कोई ऐसी स्ट्रेटिज बनाएं अबंदियां लगेंगी सब कुस होगा अमेरिका की तरह से प्रेशर भी आएगा लेकिन अगर हम एजे नेशन मुतहीद होगे और इमिनान खान साफ भी थोड़ी देर के लिए अपना कीड़ा ठंड़ा करके अगर मुल्क के खातिर सोचने लग जाएं तो मैं कहता ह कि दस साल के अंदर-अंदर मुल्क जो है वो काफी हद तक अपने पैरों पे खड़ा हो जाएगा यार अली जान यह देख मेरी बासुल लॉजिकली बात कर यह हकूमत क्या यह काम कर सकती है यार करना चाहिए अगर जिसना भी दो नमर तरीके से स्लेक्टिट है जैसे भी आ यह सब यह सबान हम यह दो आले कि शहाँ करें और कर्जों से जान चुञाने की कोशिज करें बलकुल सही हम लोगों को यही करना पड़ेगा के हम लोग ऐसे कुछ करें के जिसे हम सब को कोई भी कौर्मेंट है हम चोगों चाहिए कि हम लोग मिलके एक जगा पर बैठ के और हम लोग मिल बांट के हम लोग इस मुलक को रन करने की कुश्य करें कुछ ना कुछ करके मुलक के लिए कुछ किया जाए ना कि अपनी ही जेब भरी जाएं और Everfields अपार्टमेंट्स की जैसे और अपार्टमेंट बनाए जाए आपसे दुबारा मुलाकात होगी इंशाला नेक्स वीडियो में अल्ला हाफिस